बातों ही बातों में सल्मान खान ने मारा विकी कौशल को ताना मिस्टर कौशल को याद दिलाया एक्स गर्फरेंड कट्रीना कैफ का धोका जे हां बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप आखेकार सल्मान खान ने कही दी अपने दिल की बात वो भी विकी कॉशल के साबने मस्ती मजाख में सल्मान ने विकी कॉशल को उनकी गर्डफ्रेंड काट्रीना कैफ को लेकर कसा है जबरदस्त तंज और इस पूरे सीन को देख कर अब सल्मान खान की फैन आर्मी भी खूब मजे ले रही है ये सब हुआ है विक बॉस के सेट पर जब शो के होस्त सल्मान खान घरवालों पर शुक्रवार का वार करने के लिए हाजिर हुए थे उसी एपिसोड में विकी कोशल अक्ट्रेस तियारा अटवानी के साथ अपनी न्यू रिलीस फिल्म गुविंदा नाम मेरा को प्रमोट करने आये थे शोबे पहुँचकर विक्की और कियारा ने सल्मान खान के साथ जम कर मस्ती भी की और उसी दौरान सल्मान खान ने विकी कोशल के सामने कुछ ऐसा बोल दिया जिसे सुनकर ओडियंस के भी कान खड़े हो गए और प्रांस एक के बाद एक मदेदार कॉमेंट्स कर जम कर मजे लेने लगे क्या किसी लड़की ने आपके लिए कोई पिक अप लाइन इस्तिमाल किया है अगर हाँ तो सबसे घटिया पिक अप लाइन क्या थी जो आपने सुनी बस इसी सवाल का जवाब देते हुए सलमान ने जबरदस्ट पंच लाइन बोल डाली भाईजान ने विकी के सवाल का जवाब देते हुए कहा की पिक अप का तुम मुझे पता नहीं मगर लड़की ने ड्रॉप जरूर किया है मुझे और फिर क्या था सलमान के मुझे लड़की ने ड्रॉप किया है वाली बात सुनकर कियारा विकी के साथ साथ खुद सलमान खान भी हस पड़े अब सलमान की इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यहाँ वो अपनी एक्स गर्फरिंड के बारे में बात कर रहे थे रिष्टा कायम रखे हुए हैं लेकिन आज भी वो कट्रीना से मिले धोके को भूले नहीं है रनवीर कपूर के साथ इश्क में गिरफतार होकर कट्रीना ने सलमान खान के दिल और सपनों को बेदर्दी से तोड़ा था जिसके बात से ही वो आज भी दिल जले आशिक बने घ मैं ने लिखा मजाख मजाख में सलमान ने दिल की कह दी एक और यूजर ने मजाख उड़ा दो